हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय गणित का सारांशित मूल्यांकन पहले का प्रश्न पत्र। ठीक है बच्चों, ये किस किस तरह के आपके यहाँ पे प्रश्न पूछे गए हैं। समय रहेगा बच्चों आपका एक घंटे का, अधिकतम अंक है पच्चीस। बच्चों, कक्षा पाँच की मैं यहाँ बात कर रही हूँ। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, पहला प्रश्न दिया गया है, नीचे दिए गए प्रश्नों में सही उत्तर पर सही का निशान लगाओ। बच्चों, ये आपका पाँच अंकों का ये प्रश्न रहेगा, ठीक है। पहला प्रश्न है बच्चों, तरल पदार्थ को मापने के लिए इकाई क्या है? बच्चों, तरल पदार्थ मापने के लिए हमारी कौन सी इकाई काम में ली जाती है, उस पर आपको सही का निशान लगाना है। नब्बे डिग्री से कम के कोण को क्या कहते हैं? पचास पैसे एक रुपये का कौन सा भाग है? एक किलोमीटर का एक बाई चार भाग कितना भाग होगा? ठीक है। अगला है, यदि दो, यदि हम दो वर्गों को, वर्गों को मिला दें तो बनने वाली नई आकृति कौन सी होगी? ठीक है, तो बच्चों इन सभी का आपको उत्तर सही जो भी है वो आपको निशान लगाना है। अगला प्रश्न बच्चों, नीचे दिए गए प्रश्नों में सही के लिए सही और गलत के लिए गलत का निशान लगाओ। तो बच्चों ये भी आपका पाँच अंकों का प्रश्न रहेगा। सात सौ मीटर एक किलोमीटर से ज़्यादा होता है। कैरम बोर्ड की आकृति वर्गाकार होती है। एक बाय चार घुमाव पर पवन चक्की की आकृति समान रहती है। एक दिन का दो बाय तीन भाग सोलह घंटा होता है। समकोण का एक बाय तीन भाग तीस डिग्री होता है। तो बच्चों इन सभी में आपको सही और गलत का निशान लगाना है। अगला है बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। बच्चों ये आपके दस अंकों का प्रश्न रहेगा। प्रश्न ग्यारह देखिए बच्चों, नीचे दी गई आकृतियों में समरूपता की रेखा खींचो। बच्चों देखिए आपको यहाँ दो आकृतियाँ दी गई है, इसमें आपको समरूपता की रेखा खींचनी है। अगला है बच्चों प्रश्न बारह, नीचे दी गई डाक टिकट का क्षेत्रफल और परिमाप बताओ। प्रत्येक वर्ग ग्रिड की भुजा एक सेंटीमीटर लंबी है। तो देखिए बच्चों ये आपका डाक टिकट है, इसका परिमाप और क्षेत्रफल आपको बताना है। ठीक है, प्रत्येक वर्ग ग्रिड कितनी है बच्चों, इसकी भुजा एक सेंटीमीटर लंबी है। अगला प्रश्न तेरह, पाँच बाई छः की चार तुल्य भिन्न लिखो। प्रश्न नंबर चौदह देखिए बच्चों, सार्डिन मछली की कीमत पचास रुपये प्रति किलोग्राम है। आपके पास कुल रुपए राशि दो सौ रुपये हैं। यदि इस राशि से आप कितनी मछलियाँ खरीद सकते हैं? तो बच्चों देखिए जो सार्डिन मछली है बच्चों, उसकी कीमत कितनी है? पचास रुपये किलो पर, प्रति किलोग्राम। आपके पास कुल दो सौ रुपये हैं तो आप बताइए बच्चों कि कितने रुपए की आ, कितनी मछली आप खरीद सकते हैं। अगला है बच्चों प्रश्न पंद्रह, नीचे दी गई आकृति को पूरा करें ताकि इसका क्षेत्रफल बारह वर्ग सेंटीमीटर हो जाए। तो बच्चों आपको इस आकृति को पूरा करना है ताकि इसका जो क्षेत्रफल है वो कितना हो जाए, बारह वर्ग सेंटीमीटर। अगला है बच्चों चित्रात्मक प्रश्न या चित्र आधारित प्रश्न। बच्चों ये आपके दो अंकों का प्रश्न रहेगा। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। घड़ी की सुइयों से न्यून कोण बनाओ और समय भी बताओ। बच्चों आपको घड़ी की सुइयों से न्यू कोण, न्यून कोण बनाना है और आपको समय भी बताना है कि कितना समय आपने बताया है। ये आपका एक अंक का रहेगा। बनाकर दिखाओ कि निम्न बनी हुई आकृति को एक बार चार मोड़ और आधा मोड़ प्रदान करने के बाद वह कैसी दिखेगी। ये भी बच्चों आपका एक नंबर का प्रश्न रहेगा। आपको दी गई आकृति में बताना है कि एक बाय चार घुमाव पर और आधा घुमाव पर ये किस तरह से दिखाई देगी। अगला है बच्चों वर्णात्मक प्रश्न। बच्चों ये आपके तीन अंकों का प्रश्न रहेगा। इसमें आपको बोला गया है रोहन के पास 25 टमाटर और 18 आलू है और वह एक बाय पाँच टमाटर और एक बाय तीन आलू सोहन को दे देता है। सोहन को कितने टमाटर और आलू मिलते हैं? दो बाय पाँच टमाटर और तीन बाय छः आलू मोहन को दे देता है। मोहन को कितने आलू और कितने टमाटर मिलते हैं? ठीक है बच्चों, तो इस तरह से बच्चों आपका कुछ प्रश्न पत्र आएगा जो कि आपसे पूछा जाएगा। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को अपने उत्तर देने हैं इसके प्रश्न पत्र के। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं बच्चों कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल Jareda online classes को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।